हेलो फ्रेंड्स, आपके बहुत सारे कमेंट आ रहे थे हमारे वीडियो में, तो इस वीडियो में हम आपके कमेंट का आंसर करते हैं। तो देखिए, साहू जी ने कमेंट किया है, सर पीपीएसटी का अभी काउंसलिंग चालू नहीं हुआ है क्या? तो साहू जी, अभी तक पीपीएसटी का काउंसलिंग चालू नहीं हुआ है। पीपीएसटी का, पीईटी का और पीपीटी का, इन तीनों का साथ में चालू होगा डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के थ्रू। नेक्स्ट जो कमेंट है निंजा जी का है, सर मैं फर्स्ट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाया तो सेकेंड में कर सकता हूँ कि नहीं? तो देखिए, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि पहले जो होता था काउंसलिंग, उसमें आपको पार्टिसिपेट अलग-अलग काउंसलिंग में करना रहता था, लेकिन इस बार आईजीकेवी ने क्या किया है कि एक जॉइंट बना दिया है। एक आईडी आपको प्रोवाइड होगा, एक पासवर्ड आपको प्रोवाइड होगा, आपका उसमें फर्स्ट काउंसलिंग भी चलेगा, सेकंड काउंसलिंग भी चलेगा, जितने प्रकार के काउंसलिंग है वो सब उसमें चलेगा। लेकिन पहले ऐसा होता था कि जितने बार आप काउंसलिंग कराने जाएंगे उतने बार आपको आईडी पासवर्ड मिलता था, लेकिन इस बार क्या हुआ है कि एक ही बार आपका मिल गया है। अगला जो क्वेश्चन है, कुछ भी करेंगे इनका है, ये लिखते हैं एग्रीकल्चर वर्सेस हार्टिकल्चर में कौन सा बेटर है। तो मैंने आपके लिए एक वीडियो बना दिया है, आप उसको देख सकते हैं कि एग्रीकल्चर वर्सेस हार्टिकल्चर दोनों में आपका क्या इंटरेस्ट है, किस सब्जेक्ट में आप जाना चाहते हैं, किसमें आपका अच्छा पकड़ है, आपका अच्छा रुचि है। वहाँ पे आप एक बार देख लीजिए उस वीडियो को, उसके बाद आप डिसाइड करिए। अगला जो कमेंट है सुधा जी का है, सर प्राइवेट कॉलेज की हॉस्टल एंड खाने का कुल खर्च कितना होता है बीएससी एग्रीकल्चर में? तो देखिए, इसके लिए मैंने एक वीडियो डाल दिया है अपने चैनल पर, आप वहां पे देख सकते हैं। और मैंने आपको बता भी दिया कि आप वहां से पीडीएफ कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो वहां पे आपको एक एक चीज़ का फीस आपको बता देगा, दस रुपये से लेकर के पूरा फीस आपको वहां पे मेंशन है। तो सुधा जी, आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। फिर भी अगर आपका डाउट आएगा तो आप कमेंट करिएगा उस वीडियो के नीचे में, मैं कोशिश करूंगा कि आपके क्वेश्चन का आंसर जल्दी कर दूं। अगला क्वेश्चन है निखिल सर का, सर अभी काउंसलिंग करना ठीक रहेगा क्या? तो देखिए, अभी काउंसलिंग करना ठीक रहेगा कि नहीं, इस पे मैं अभी नहीं बोल सकता, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम आईजीकेवी के साइट पे आ रहे हैं, उनके बैंक सर्वर पे आ रहे हैं, उनके काउंसलिंग के फॉर्म भरने के टाइम पे आ रहे हैं। तो आप एक काम कर सकते हैं, कुछ दिन आप रुक जाइए, उसके बाद आप कर लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है विक्की जी का है, लिखते हैं जो इसमें आठ डॉक्यूमेंट मांगे हैं उतना लगेगा कि हमारे पास जितना अवेलेबल है उतना, प्लीज़ रिप्लाई। तो विक्की जी, आपके पास जितने डॉक्यूमेंट है वो तो आपको देने ही है, प्लस आप जिस जिस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं उस सब का डॉक्यूमेंट अगर नहीं है तो आपके पास अभी थोड़ा सा समय है, आप इसको बना सकते हैं। कोशिश करिए कि आप टाइम पे बनवा करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लीजिए अभी, और फिर काउंसलिंग फॉर्म को डाल दीजिए। अगला जो क्वेश्चन है आकाश ठाकुर सर का है, ये लिखते हैं सर जी मैं 2019 में बीएससी हॉर्टिकल्चर कर रहा था, फर्स्ट सेमेस्टर के बाद सेकंड सेमेस्टर नहीं पढ़ा और अभी मैं फिर से पीएटी का काउंसलिंग करवा रहा हूं, तो मेरे को टीसी सीसी माइग्रेशन कॉलेज से ही लेना पड़ेगा क्या?
तो आकाश जी, मैं आपके लिए कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपका बीएससी हार्टिकल्चर में हो चुका है 2019 में तो आप उसको मत छोड़िए, आप उसको कंटिन्यू रखिए। ये बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेगा, इसलिए रहेगा क्योंकि आपने एक साल का पैसा दिया हुआ है, आप अभी सीनियर पोजीशन पे, इस साल का जो भर्ती है वो पूरा पूरा परसेंट बेस पर है, तो आपका एक सीट वहाँ वेस्ट भी हो और यहाँ पे आप किसी और का एक सीट भी आप ले लेंगे। तो कोशिश करिए कि आप उनसे सीनियर रहिए और आपका पैसा, आपका समय बहुत ही मैटर करता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको क्लियर नहीं रहता है, पैसा चलिए चल जाता है, लेकिन आपका जो एक साल चल जाएगा वो आपको बहुत नुकसान करेगा। तो आप कोशिश करिए कि आप अपना भी एक सीट बचाइए और जो आप नया सीट लेना चाह रहे हैं वो भी एक सीट किसी और के लिए रख दीजिए। अगला जो क्वेश्चन है प्रिंस सर का है, ये लिखते हैं सर पीपीटी का काउंसलिंग इसी मंथ होगा या सितंबर में? तो देखिए इस पर कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि कोई भी अभी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है कि हम कल से चालू करेंगे, परसों से करेंगे, 20 अगस्त से करेंगे या 1 सितंबर से करेंगे। लेकिन आप ये मान के चलिए, लेकिन आप ये मान के चलिए कि अभी इस वीक या इस मंथ तक इसके बारे में कोई ना कोई नोटिस आ ही जाएगा। फिर भी आप चाहें तो डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के साइट को आप विजिट कर सकते हैं, तो आपको वहां पे हर अपडेट मिलते रहेगा। अगला जो क्वेश्चन है म्यूजिक वर्ड सर का है, ये लिखते हैं भाई CGPT का काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा, प्लीज़ रिप्लाई ब्रो। तो इनके लिए भी मैं कहना चाहता हूं कि पीपीटी का, पीईटी का और पीपीएसटी, ये तीनों चीज़ का जो काउंसलिंग है डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के थ्रू होगा। तो इसका अभी तक कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है, जैसे आएगा आपके लिए वीडियो बना दिया जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है सूरज वर्मा जी का है, पीपीएसटी का एडमिशन कब से होगा? तो देखिए मैं आपको पहले ही बता दिया इन दो भाइयों के कमेंट्स के थ्रू आपको क्लियर हो गया होगा कि अभी पीपीएसटी के एडमिशन के लिए भी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। अगला जो क्वेश्चन है टाइगर टंडन जी का है, तो आपका जो क्वेश्चंस है वो आपका आंसर मैंने इनके क्वेश्चंस के थ्रू आपको दे दिया है। फिर भी अगर आपको डाउट आता है तो आप कमेंट करिएगा। अगला जो क्वेश्चन है हैकिंग गुरुजी का है, ये लिखते हैं अगर मैं बीआईटी कॉलेज से शंकराचार्य कॉलेज में चेंज करता हूँ थर्ड सेमेस्टर में, तो क्या मुझे बीआईटी बस एक साल का फीस देना होगा कि ज़्यादा देना होगा? तो पहले मैं आपको ये क्लियर करना चाहता हूँ कि प्राइवेट कॉलेज में कॉलेज चेंज होता है या नहीं होता, इस बारे में आप अच्छे से पहले श्योर हो जाइए, क्योंकि मैंने जो वीडियो बनाया था कॉलेज चेंज करने का वो गवर्नमेंट कॉलेज के ऊपर है। क्योंकि गवर्नमेंट क्या होती है, एक ऐसी संस्था होती है जहाँ पे सबका जो स्टेटमेंट होता है, जितना स्ट्रक्चर होता है, सब एक ही बॉडी काम करता है। बस आपको दोनों कॉलेज के प्रिंसिपल सर को कन्विंस करना रहता है और आप एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज में जा सकते हैं। लेकिन प्राइवेट कॉलेज में ऐसा नहीं है। बीआईटी एक अलग कंपनी की कॉलेज है, शंकराचार्य एक अलग ग्रुप की कॉलेज है, तो ये दोनों ग्रुप अलग अलग हैं। तो आप इन दोनों के प्रिंसिपल सर से, मैनेजमेंट ग्रुप से आप बात कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको लगता है कि कॉलेज चेंज करना सही है तो आप एक बार कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ललित साहू सर का है, ये लिखते हैं सर मैंने अभी कुछ भी नहीं किया, मैं पूर्व मूल्यांकन करवा रहा हूँ, इसलिए सर सर 10 सितंबर के अंदर तक क्या फिर से बारहवीं के प्रतिशत सुधार सकते हैं क्या सर? रजिस्ट्रेशन या एकेडमिक परफॉर्मेंस फरने के बाद प्लीज़ बताइएगा सर जी। आपका जो क्वेश्चन है वो मुझे क्लियर पूरी तरीके से नहीं हुआ कि आप क्या मुझसे पूछना चाह रहे हैं। फिर भी मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर रिकाउंटिंग और रीचेकिंग जो सीबीएसई या सीजी बोर्ड का है जो भी आना है, अगर आपका टाइम पे अगर आ जाता है तो आप उसको एडिट कर सकते हैं फॉर्म को, और वो जो नया आपका बन करके आया है परसेंट आप उसको वहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है राजेश सर जी का है, इनका क्वेश्चन है सर CGPAT का ऑनलाइन काउंसलिंग चालू हो गया है क्या? जी हाँ, ऑनलाइन काउंसलिंग का जो प्रोसेस है वो चालू हो गया, रजिस्ट्रेशन है वो चालू हो गया है, कॉलेज का प्रेफरेंस वो चालू हो गया, लेकिन काउंसलिंग चालू नहीं हुआ है। काउंसलिंग चालू होता है IGKV के थ्रू। काउंसलिंग चालू होने का मतलब ये है कि अब आपका डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो गया, आपने सारे कॉलेज को प्रेफरेंस दे दिया, अब पूरा जो पूरा काम है वो IGKV के ऊपर है, वो सारे कॉलेजों का रजिस्ट्रेशन को देखता है, सारे फॉर्म को देखता है, उसके बाद वो आपको क्या करता है, सीट अलॉट करता है। तो काउंसलिंग अभी चालू नहीं हुआ है, काउंसलिंग का फॉर्म फिलअप अभी हो रहा है। अगला जो क्वेश्चन है प्रखर सर का है, ये लिखते हैं सर फाइल्स अपलोडेड नहीं हो रहा है, सर कैसे अपलोड करें, रिप्लाई करिए सर। तो प्रखर सर मैं आपको कहना चाहूँगा कि IGKV का जो साइट है उस पर काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ रहे हैं, आप एक दो दिन रुक जाइए, अगर एक दो दिन के बाद अगर नहीं होता है तो आप IGKV को कंप्लेन करिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है विद्या जी का है, इनका जो क्वेश्चन है सर काउंसलिंग कब से होगा छत्तीसगढ़ में बिलासपुर में? तो देखिए आपने काउंसलिंग किसके सब्जेक्ट में पूछा है उसके बारे में आपने क्लियर मेंशन नहीं किया है, CGPT का, PPT का। अगर आप PAT का बात कर रहे हैं, एग्रीकल्चर का अगर आप बात कर रहे हैं तो काउंसलिंग का प्रोसेस चालू हो गया है, रजिस्ट्रेशन चल रहा है, फॉर्म फिलअप हो रहा है, कॉलेज का प्रेफरेंस चालू है। अगला जो क्वेश्चन है मनीष सर का, ये लिखते हैं सर आप चेक करके बता सकते हैं क्या हम अपना आईडी देंगे तो फॉर्म सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं। इनका एक और कमेंट है सर बिना सक्सेसफुल के प्रिंट आउट नहीं निकलता है क्या सर जी? तो देखिए आपके लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप मेरे को आईडी दीजिए या आप किसी भी यूट्यूबर सर को आईडी दीजिए, आपके फ़ोन में जो शो कर रहा है वो भी उनके ही फ़ोन में शो करेगा, क्योंकि यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो IGKV के ऑफिशियल साइट पर प्रॉब्लम है, उनके सर्वर पर प्रॉब्लम है, न कि किसी अदर फ़ोन या आपके डिवाइस में कोई प्रॉब्लम है। और आप प्रिंट आउट के लिए बात कर रहे हैं तो अभी प्रिंट आउट निकाल करके आपको कोई बेनिफिट नहीं है, आप एक बार पूरा पेमेंट कर लीजिए, फिर जब आप काउंसलिंग के बाद का जो डीवीसी का जो प्रोसेस है वहाँ जब आप जाएंगे तब आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन है कुछ भी करेंगे सर का है, सर बीटेक एग्रीकल्चर और बीएससी एग्रीकल्चर दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं क्या, उसके बाद किसी एक को सेलेक्ट कर लेंगे? आपका अच्छा क्वेश्चन है सर, आप अगर मैथ से बिलोंग करते हैं तो आप बीटेक एग्रीकल्चर और फूड टेक्नोलॉजी में भी फॉर्म डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप केवल एग्रीकल्चर सब्जेक्ट से हैं तो आपको बीएससी एग्रीकल्चर और बीएससी हार्टिकल्चर में डालना चाहिए। नेक्स्ट जो कमेंट है दीपक सर का है, ये लिखते हैं सर जी मैं बीएससी एग्रीकल्चर प्राइवेट कॉलेज में कर रहा हूं और पीएटी के लिए फॉर्म डाला था तो काउंसलिंग में फिर से डाल सकता हूं कि नहीं सर जी? तो बिल्कुल आप डाल सकते हैं, अगर आपका परसेंटेज अच्छा है तो आप बिल्कुल फॉर्म डालिए, काउंसलिंग कराइए। अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है तो आप वहाँ पे छोड़ सकते हैं।
अगला जो कमेंट है विकास कुमार सर का है, ये लिखते हैं इकहत्तर परसेंट में गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है क्या? तो इकहत्तर परसेंट सर आपका है, आपने यहाँ पे क्लियर नहीं किया कि ये मेन तीन सब्जेक्ट का है। आप साइंस ग्रुप से हैं या एग्रीकल्चर ग्रुप से हैं तो इकहत्तर परसेंट में मिलना बहुत ही चैलेंजिंग का काम है, बट फिर भी आप ट्राई करिए, बी पॉजिटिव। अगला जो क्वेश्चन है केडीवी सर का है, ये लिखते हैं पीपीएसटी का काउंसलिंग फॉर्म कब आएगा? तो सर इसके लिए मैंने पहले ही कमेंट के क्वेश्चन में मैं आंसर दे दिया हूँ। अगला जो क्वेश्चन है गेम सर का है, ये लिखते हैं मैंने आईजीकेवी में सारा फॉर्म भर दिया, लास्ट में पेमेंट तीन बार करा तो तीनों बार सेशन एक्सपायर बताया, पैसा भी कट गया, प्लीज हेल्प। तो आप एक काम कर सकते हैं, अभी आप आईजीकेवी को इस पर रिपोर्ट करिए, उनके जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे आप जाके रिपोर्ट कर सकते हैं और पेमेंट अभी मत करिए, जब तक कि अच्छे से सभी का पेमेंट ना हो जाता है, सबका पैसा रिफंड ना हो जाता है, तब तक आप पेमेंट मत करिए। अगला जो कमेंट है ओनकार सर का, ये लिखते हैं sir ji DEd government college कितना परसेंट तक मिल जाएगा? तो देखिए अभी कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि इनका ना तो कोई नोटिफिकेशन आया है ना तो कोई काउंसलिंग का डेट आया है। जो राज्य शैक्षणिक परिषद है, जैसे एनसीईआरटी होता है वैसे स्टेट में एससीईआरटी है, इनके द्वारा कोई भी नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है कि कितना कितना फॉर्म यहाँ पे निकल रहा है, क्या कटअप हो सकता है, कोई अभी डेटा नहीं है। तो जैसे कोई डेटा आता है तो आपको बताया जाएगा, एक वीडियो के फॉर्म में आपको बताया जाएगा।